नमस्ते जी, स्वागत है आपका Tejas Civils में। अब हम आ चुके हैं जो नेक्स्ट सीरीज़ का नेक्स्ट वीडियो है, यानी पार्ट सेकंड, जिसमें हम बात करने वाले हैं एलिमेंट नंबर वन यानी इंट्रोडक्शन की। ठीक, तो किसी भी क्वेश्चन को जब किसी क्वेश्चन को आप एड्रेस करते हो, ठीक है, उसके डिमांड को एड्रेस करते हो, तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट सब लोग बोलते हैं कि इंट्रोड्यूस करो अपने आंसर को। ठीक, तो किस तरह के, कितने तरह के, पहली बात बात कर लेते हैं कितने टाइप्स के इंट्रोडक्शन होते हैं। ठीक, तो फर्स्ट होता है फैक्चुअल इंट्रोडक्शन, जहाँ पे आप कह लो कि नीति आयोग के फैक्ट कोट करते हो, या फिर डब्ल्यू एच ओ के, या फिर वर्ल्ड बैंक के, या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, या फिर अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के, है ना, एन नंबर ऑफ चीज़ें हैं जिनका आप फैक्ट कोट करते हो, ए डी आर की रिपोर्ट फैक्ट कोट करते हो, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की बात करते हो, किसी चीज़ की बात करते हैं, ट्रेड के बारे में बात कर रहे हैं तो आउटपुट इनपुट की बात कर रहे हैं, ऑल those things. ठीक है, तो फैक्चुअल बेस होता है जहाँ पे आप रिपोर्ट साइड कर रहे होते हो। ठीक, दूसरा आता है standard definition based, definition based कहते हैं, जिसमें आप स्टैंडर्ड डेफिनेशन कोट कर रहे होते हो, जैसे एनजीओ की डेफिनेशन हो गई, आप ओ ई सी डी की डेफिनेशन है, है ना, प्रेशर ग्रुप की डेफिनेशन है, फिर आपका आ, कह सकते हो कि चर्च एंड चार्टर की डेफिनेशन है, सेकुलरिज्म की डेफिनेशन है, रीजनलिज्म की डेफिनेशन है। इसी तरह से एन नंबर ऑफ चीज़ें हैं आपके अलग अलग सिलेबस के अलग अलग पेपर्स में, उनको आप डेफिनेशन बेस्ड इंट्रोडक्शन कहते हो। ठीक, तो ये सबसे सिंपलिस्टिक वे माना माना जाता है कि आप कोई की टर्म देखो, आप उसको इंट्रोड्यूस कर दिए, है ना, सीधे आप उसके बाद आगे बढ़ते हो। दूसरा लास्ट और जो लास्ट तरीका है वो आपका करंट अफेयर बेस्ड है। तो करंट अफेयर में कोई रीसेंट इवेंट होता है, उसको आप लिंक कर देते हो और डायरेक्टली आप सेंस दे देते हो कि आप समझ गए हो कि डिमांड ऑफ द क्वेश्चन क्या है। ठीक, तो ये चीज़ आप तीन तरह का डेफिने इंट्रोडक्शन आप मेजरली डिवाइड कर रखे होते हैं। अब क्या होता है कि अब आपको इन्हीं चीज़ों पे मेहनत करनी होती है कि आपको एरियाज़ अपने सिलेबस में डिसाइड करना होता है कि सिलेबस खोलो, ठीक है, और ये डिसाइड करो कि यार यहाँ किस सेक्शंस में कौन-कौन से तरह के इंट्रोडक्शन हो सकते हैं, और उनको पहले ही प्रिपरेशन करके रख लेना होता है। या आप, आपको ये डिसाइड करना होता है किसमें मैं इंट्रोडक्शन बेस अपना डेफिनेशन बेस्ड इंट्रोडक्शन रखूँगा, किसमें फैक्ट्स बेस्ड होने चाहिए। एटलीस्ट दो ऑप्शन हमेशा रखना चाहिए। करंट अफेयर बेस्ड तो आप जब करंट अफेयर लास्ट में जब पढ़ते हो तो आपको समझ में आ ही जाता है कि करंट अफेयर कहाँ ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ और यहाँ पे हमेशा ऑप्शन लेके चलना चाहिए कि अगर मेरे पास कोई टॉपिक है तो क्या उसमें कोई फैक्ट है, अगर फैक्ट नहीं है तो इंट्रोडक्शन है, मतलब सॉरी डेफिनेशन है, डेफिनेशन है तो मैं उसको बाकायदा किसी इंटरनेशनल एजेंसी या फिर नेशनल एजेंसी का कोई डेफिनेशन दे रखा है स्टैंडर्ड, उसको मैं अपने नोट्स में रखूँगा, उसको एज ए इंट्रोडक्शन मैं यूज़ करने वाला हूँ, राइट। ये चीज़ें हैं आपके सामने। ठीक, और करंट अफेयर बेस्ड कोई करंट इवेंट आ गया, जैसे सोसाइटी में आ गया, सोसाइटी हो गया, या रिसेंट कुछ इन्वायरमेंटल या फिर जोग्राफिकल फिनोमिना हो गया और उस तरह पे क्वेश्चन आ गया, तो वो आप इसको एक कंटेक्सचुअल लाइन ऐड कर देते हो या फिर एग्जाम्पल ऐड करके स्टार्ट करते हो, ठीक। अब आता है इंट्रोडक्शन में भी बहुत चीज़ें ध्यान देने वाली होती हैं, उस पर हम बात करते हैं। तो कुछ कुछ चीज़ें मैंने लास्ट एक वीक में देखी हैं, जो लोग वैसे तो मैंने ढेर सारी कॉपियाँ देखी हैं, अलग अलग कमेंट करना होता है हमें तो, लेकिन जो मेजरली लास्ट वीक की जो लर्निंग है, जो जिन्होंने आंसर लिखा है, ठीक है, वो ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे, ज़्यादा उनके लिए बेटर लर्निंग होगी ये चीज़, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्या क्या हमारे लिए इंट्रोडक्शन में व्हाट टू डू है and what not to do वाला पार्ट है। तो जैसा कि मैंने बताया था लास्ट वीडियो में कि एक इंसान का शरीर जैसा होता है ना कि शरीर में सर जो होता है आपका, मतलब हेड वाला पार्ट, वो कितने साइज़ का होना चाहिए, ठीक है। तो मेजरली हम बात कर रहे हैं कि इंट्रोडक्शन का साइज़ क्या है और उसके अंदर में कुछ बात करेंगे कि कैसा मतलब होता है ना, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों बातें करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट चीज़ की साइज़ कितना बड़ा होना चाहिए। तो मेरे मतलब जितना हम लोगों ने देखा है अपने सामने कॉपी आज जाते हुए, और टॉपर्स भी यही चीज़ यूज़ करते हैं कि चार से साढ़े चार लाइन मैक्स टू मैक्स होना चाहिए आपको किसी भी, जब आप अपने आंसर को इंट्रोड्यूस कर रहे हो या फिर अपने क्वेश्चन जो आपके सामने रखा हुआ है उसका डिमांड एड्रेस करने जा रहे हो, तो max to max four to five, four, four to four point five lines होने चाहिए, ठीक है। अब क्या होता है कि यहाँ पे आपको अपने कह सकते हैं ना कि, कि क्रेविंग होती है कि बहुत ढेर सारा लिखने का, ठीक, तो उसको कर्ब करना है, है ना। तो प्रिसाइसनेस और सिंप्लिसिटी इज़ द की कि कीप इट सिंपल. तीन तीन तरह के इंट्रोडक्शन रखो अपने, पहले से काम करके रखो। कई लोग क्या हुआ, मैंने इंट्रोडक्शंस देखे तो बड़े बड़े कोटेशंस यूज़ कर रखा था आपने, ठीक है। तो कोटेशंस क्या हुआ है ना कि आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो, इसके जगह मतलब प्रिसाइसनेस लाओ अपने अंदर। कोटेशन कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक का उस पर्टिकुलर कनोटेशन में कोटेशन याद हो। अब तीन तरह के कनोटेशन होते हैं, मान लीजिए एक न्यूट्रल होता है, एक पॉजिटिव होता है और एक नेगेटिव होता है, ठीक है। तो कोई भी टॉपिक पे तीन तरह के क्वेश्चन आएंगे आपके पास सामने, तो इनमें हमेशा आपको कोटेशन काम नहीं आने वाला है, लेकिन आप मेहनत डे इन डे आउट मेहनत कर रहे हो कोटेशन को याद करने में, और वो भी आपको ये नहीं पता है कि साइज़ कितना है आपका। हो सकता है कि कई लोगों ने छः छः लाइन का, तीन तीन पाँच पाँच लाइन का कोटेशन लिख रखा था इंट्रोडक्शन में, तो आप समझो कि वो मेहनत अननेसेसरी जा रही है, मतलब उसका कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला आपको। तो इस पर आपको क्या काम करना है, प्रिसाइसनेस पे काम करना है, सिंप्लिसिटी पे काम करना है, जिसके पंच लगे आपको, और बहुत ज़्यादा मेहनत ना करते हुए आप सीधे बॉडी पार्ट में मूव कर सकते हो अपने सब हेडिंग के बाद, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना। कई लोगों ने क्या किया और अभी भी लिखते हैं कि मल्टीपल पैराग्राफ्स लिखते हैं, तो ये बिग नो है, है ना, दिस शुडंट बी डन, है ना। आप अपने इंट्रोडक्शन के साथ मल्टीपल पैराग्राफ्स में कई लोग तीन तीन पैराग्राफ्स लिखे हुए थे इंट्रोडक्शंस के, और अब आप लोग भी लिखते होगे। कई लोग क्या करते हैं, दो तरह के इंट्रोडक्शन यूज़ करते हो, ठीक है।
दो टाइप्स के कि फैक्ट फैक्ट्स भी रहेंगे उसमें, डेफिनेशन भी रहेगा, कई लोग करंट अफेयर भी घुसा लेते हो, तो तीन तीन तरह के है ना। को जो चीज़ फैक्ट्स आप यूज़ कर सकते थे अपने बॉडी में, जो चीज़ आप मेन बॉडी में आप एड्रेस करने के लिए क्वेश्चन का डिमांड वहाँ यूज़ कर सकते थे, आपने इंट्रोडक्शन में ही वेस्ट कर दिया उसको। मिलेगा तो भैया डेढ़ में से नंबर ना तुमको, आउट ऑफ डेढ़ या आउट ऑफ दो ही तो नंबर मिलेंगे तुमको। तो वहाँ पे जहाँ पे मैक्सिमम, और यहाँ पे लिमिटेशन है, वो वन पॉइंट वन, दो में से एक मैक्स टू मैक्स ही एक नंबर मिलेंगे आपको, ठीक है। तो मैक्सिमम आपको फेच करना है बॉडी पार्ट में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप जब व्यर्थ कर दोगे सारी चीज़ें, ठीक है, तो अगर हो सकता है कि आप बहुत अच्छा लिखो, प्रिसाइज रहो, बहुत सिंपल रहो, तो हो सकता है वन पॉइंट फाइव ही चले जाओ। लेकिन तीन तीन तरह के टाइप्स जब इंट्रोड्यूस करते हो एक ही इंट्रोडक्शन में, तो उसका फ़ायदा नहीं मिलता आपको, ठीक है। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट कि आपका आपका साइज़ कितना होना चाहिए, four to five, four to four point five lines होनी चाहिए। मल्टी पैराग्राफ, मल्टीपल पैराग्राफ्स बिल्कुल नहीं यूज़ करना है, ठीक है। और ध्यान देने वाली बात क्या है कि दो मतलब तीनों में से किसी एक टाइप में एक टाइप को इंट्रोड्यूस कीजिए, एक टाइप को यूज़ कीजिए किसी भी अपने आंसर को इंट्रोड्यूस करने के लिए। एक ध्यान रखिएगा, जब भी मल्टीपल पैराग्राफ आप यूज़ करते हैं तो इस तरह के एरो मत यूज़ किया कीजिए, वो तो और टर्न ऑफ है किसी इवैल्यूएटर का कि आपने इंट्रोडक्शन से ही एरो यूज़ करना या वन टू उसको नंबरिंग देना स्टार्ट कर दिया आपने, तो वो, वो भी मत यूज़ किया कीजिए। तीन चीज़ें हो गई, या इनफैक्ट चार चीज़ें हो गई कि any one type of introduction, ठीक है, तो चार चीज़ें हो गई। अब आती है जो लाइन मैंने कई लोगों के आ, कह लीजिए इंट्रोडक्शन पे कमेंट किया, ठीक है, contextual line. Contextual line is the key for the introduction, ठीक है। कई कल कल का एग्जांपल लेते हैं कि कल का एक क्वेश्चन हमने डाला पीवाईक्यू का कि कैसे ग्लोबलाइजेशन अफेक्ट कर रहा है अर्बन वुमेन को या फिर इन जनरल वुमेन को, चलिए मान लेते हैं, ठीक है। तो ढेर सारे लोगों ने क्या किया ना, ग्लोबलाइजेशन को इंट्रोड्यूस कर दिया, ठीक, उसका स्टैंडर्ड डेफिनेशन लिख दिया या फिर उसको कोटे उसको कुछ डाटा फैक्ट कोट कर दिया उसमें। तो लेकिन अगर आप ये बस इंट्रोडक्शन में ग्लो ग्लोबलाइजेशन को इंट्रोड्यूस कर दे रहे हो, भैया ये तो बताओ कि तुम्हारा जो ग्लोबलाइजेशन तुमने इंट्रोड्यूस किया है वो किस तरह से तुम्हारे क्वेश्चन के डिमांड से लिंक्ड है, तो किस तरह से लिंक्ड है तो उस चीज़ को आपको बताना पड़ेगा ना। आप उसको एक लाइन तो जैसे होता है कि आपने डेफिनेशन तीन लाइन का लिख दिया आपने मान लो, तो एक से डेढ़ लाइन जो मैं हमेशा बोलता हूँ कि उसको कंटेस्टुअल स्टेटमेंट आपको जो क्या करने वाला है उससे कंटेस्टुअल स्टेटमेंट से अपने इंट्रोडक्शन को इंट्रोडक्शन को आप लिंक करने वाले हो क्वेश्चन के डिमांड से, ठीक है। उससे ये पता चल जाता है कि हाँ आपको सेंस हो चुका है, आप डिमांड को सेंस कर चुके हो कि आपका क्वेश्चन डिमांड क्या कर रहा है, ठीक है। उसके बाद से आप नेक्स्ट चीज़ आते हो कि हमेशा क्या होता है ना कि इंट्रोडक्शन को के बाद स्पेसिंग देनी होती है। अब स्पेसिंग क्यों ज़रूरत होती है, सब हेडिंग की क्या ज़रूरत होती है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो thank you for watching this video.